नमस्कार श्वागत है आपका इस वीडियो में आपके साथ मैं हूँ सुनी थी आज हर बिहारवासी का सर गर्व से उचा है हर बिहारवासी गर्व कर रहा है साकिबुल गनी पर साकिबुल गनी जोकी क्रिकेटर है और उन्होंने एक ऐसा रिकॉर्ड बना डाला है जिससे हर कोई गर्व कर रहा है साकेबुल गनी ने बड़े बड़े दिगजों को पीछे छोड़ते हुए अपने डेब्यू मैच में 13 सतक जड़ दिया है आज तक ऐसा कोई भी नहीं कर पाया है यह एक विस्व रिकॉर्ड है विस्व में आज तक किसी ने भी अपने डेब्यू मैच में 13 सतक नहीं बनाया है 22 साल के साकेबुल गनी बिहार के मोतिहारी के रहने वाले है अपने पहले ही मैच में साकेब ने क्रिकेट के धुरंदरों का रिकॉर्ड तोड़ते हुए इतिहास रच डाला है उन्होंने रंजी के डेब्यू मुकाबले में सरवाधिक रन बनाने का स्कोर अपने नाम किया है साकेब ने अपने पहले ही मुकाबले में तीसरा सतक जड़ा है आज तक कोई खिलाडी अपने डेब्यू मैच में तीसरा सतक नहीं जड़ सका था साकिबुल गनी ने फर्स्ट क्लास डेब्यू पर सरवाधिक स्कोर बनाया है वो फर्स्ट क्लास डेब्यू पर तेहरा सतक बनाने वाले पहले खिलाडी बन गया है बिहार के मिजोरम के खिलाब रंजी ट्रॉफी मुकाबले में उन्होंने 341 रंगी पारी खेली है 18 फर्वरी को 405 गेंद पर उन्होंने यह पारी खेली है 22 साल के साकिबुल गनी ने मध्य प्रदेश के अजर रोहरा का रिकॉर्ड तोड़ा जिन्होंने 2019 में फर्स्ट क्लास डेब्यू पर 267 रन नाबाद बनाये थे रोहरा ने हैदराबाद के खिलाफ या पारी खेली थी रोहरा का रिकॉर्ड तोड़ते हुए गनी ने विस्व रिकॉर्ड बना डाला है आपको बता दें साकिबुल गनी बिहार के मोतिहारी जिले के हैं उन्होंने जिला की है स्कूल से अपनी पढ़ाई की है क्रिकेट से लगाओ की वज़े से उन्होंने कड़ी मेहनत की जिसका फल उन्हें रंजी डेव्यू के मौकी के रूप में मिला उन्होंने इस मौकी का फायदा उठाते हुए अपने आपको साबित किया अपनी काबलियत को उन्होंने अपने पहले मैच में ही दिखा दिया गनी ने 387 गेंद पर अपनी ट्रिपल सेंचरी पूरी की जादवपुर यूनिवर्सिटी कैंपस में चल रहे इस मुकाबले के दूसरे दिन उन्होंने 13 सतक पूरा किया उनकी पारी 405 गेंद खेल कर पूरी हुई अपनी पारी गेंद उन्होंने 341 रन बनाए बिहार ने पहली पारी में 600 से ज्यादा का स्पोर बनाया गनी ने चौथे विकेट के लिए बाबुल कुमार के साथ 557 रन की साज़दारी की बाबुल कुमार ने भी 12 सतक लगाया फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे बड़ी पार्टनर्सिप का रिकॉर्ड स्रिलंका के कुमार सांगकारा और महेला जैवर्धने के नाम है इन दोनोंने साथ एफ्रीका के खिलाफ 2006 में 624 रन जोड़े थे रंजी ट्रॉफी में पार्टनर्सिप का रिकॉर्ड महराष्ट के स्वपनिल गुगले और अंकित बावने की बीच है दोनोंने 594 रन की नाबाद साज़दारी की थी बिहार के साक्रिबुल और बाबुल अब इस रिकॉर्ड बुक में दर्ज हो गया है यह चौथे विकेट के लिए दूसरी सबसे बड़ी साज़दारी है इससे पहले 1946-47 में विजय हजारे और गुल मुहमद ने बढ़ोदा के लिए 577 रन जोड़े थे रंजी ट्रॉफी में यह बिहार की तरफ से जमाया गया पहला 13 सतक है यह इस बल्लेबाज का पहला प्रथम स्रेनी मैच था और पहले ही मैच में 13 सतक लगाने वाले पहले भारतिये बन गया है साकिबुल गनी साकिबुल गनी के 13 सतक से उनके परिवार के साथ साथ पूरे जिले में खुसी का महौल है हर कोई उमीद कर रहा है कि वो जल्दी भारतिये टीम के लिए खेलेंगे और नए विस्वरिकॉर्ड बनाएंगे इस वीडियो में यहीं तक अन्य छोटी बड़ी खबरों के लिए जूरे रहे हमारे साथ धन्यवाद